दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें।
दोस्तों एक बार फिर से हम आपके लिए छह जनवरी दो हज़ार बाईस की दस बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हां दोस्तों, इन सभी भर्तियों के ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं और इन सभी भर्तियों के लिए आवेदन प्रक्रिया भी स्टार्ट हो चुकी है। ऑल ओवर इंडिया से, भारत के किसी भी राज्य से आप आवेदन कर सकते हो। Male female both candidate in form को भर सकते हैं। आठवीं, दसवीं, बारहवीं डिग्री, डिप्लोमा और भी अन्य योग्यताओं के लिए यहाँ पर सुनहरा और बड़ा मौका निकला है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि किन किन टॉप टेन विभागों में भर्तियां निकली है, किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज निकली है, क्या पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे आप इन सभी भर्तियों की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पी डी एफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं आज की यानी कि छह जनवरी दो हज़ार बाईस की टॉप टेन भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो फर्स्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है railway recruitment cell northern railway में। भारतीय रेलवे के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। स्पोर्ट कोटा की ये भर्ती है। वैकेंसीज आप कैटेगरी वाइज नोटिस से चेक कर सकते हो। बात अगर इंपॉर्टेंट डेट की की जाए तो लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की सत्ताईस जनवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी की बात की जाए तो जो ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट है उनके लिए लेवल फोर यानी कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ और लेवल फाइव यानी कि उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ सैलरी प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। और जो ट्वेल्थ लेवल की पोस्ट है उनके लिए लेवल टू के अंतर्गत उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ और लेवल थ्री के अंतर्गत इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ सैलरी प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। बात अगर इसमें क्वालिफिकेशन की की जाए तो यहाँ पर बारहवीं पास और ग्रेजुएट पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट अठारह से पच्चीस वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा मेरिट स्क्रीनिंग, स्क्रूटनी टेस्ट और मेडिकल टेस्ट के आधार पे। बिना एग्जाम के भर्ती है, कोई भी परीक्षा नहीं देनी होगी। ऑनलाइन तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से किसी भी राज्य से महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। R R C N R dot O R G ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में। अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। जी हाँ दोस्तों, डिपार्टमेंट की अगर बात की जाए तो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन नगर निगम, एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड, कृषि विपणन बोर्ड और जल बोर्ड जल विभाग के अंतर्गत ये भर्तियां निकली है। जी हाँ दोस्तों, असिस्टेंट इंजीनियर की यहाँ पर पोस्ट है, एक सौ इकसठ नंबर ऑफ वैकेंसीज है। इंपॉर्टेंट डेट की अगर बात की जाए तो इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया दस जनवरी दो हज़ार बाईस से शुरू होगी। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की नौ फरवरी दो हज़ार बाईस है। फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट भी नौ फरवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी की बात की जाए तो नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ है प्रति माह के लिए। बात अगर इसमें क्वालिफिकेशन की की जाए तो डिग्री इंजीनियरिंग से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट अट्ठारह से तीस और बत्तीस वर्ष है। Application fees U R, E W S और ओ बी सी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये है। S C S T P H female E ex serviceman candidate को कोई भी फीस जमा नहीं करनी होगी। पेमेंट आप कर सकते हो debit card, credit card, net banking से ऑनलाइन या एस बी आई चालान से ऑफलाइन। सिलेक्शन होगा वन टीयर और टू टीयर एग्जामिनेशन स्कीम के माध्यम से। ऑनलाइन तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। दिल्ली जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से किसी भी राज्य से महिला और पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं। D S S S B online dot N I C dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पुलिस डिपार्टमेंट में। पुलिस विभाग के अंतर्गत ये भर्ती है। डिफेंस सेक्टर की यहाँ पर ये भर्ती है। पोस्ट है sub inspector S I civil police, sub inspector S I intelligence, Gulmanayak P A C I R B, fire second officer की। यहाँ पर टोटल दो सौ इक्कीस वैकेंसीज निकली है। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात की जाए तो इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होगी आठ जनवरी दो हज़ार बाईस से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की इक्कीस फरवरी दो हज़ार बाईस है। एग्जाम डेट जुलाई दो हज़ार बाईस में है। सैलरी लेवल सेवन के अंतर्गत पर मंथ के लिए प्रोवाइड की जाएगी। ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा रिटन एग्जाम, फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट के आधार पे। बात अगर फिजिकल डिटेल्स की की जाए तो हाइट मेल के लिए एक सौ सड़सठ पॉइंट सत्तर सेंटीमीटर है, जनरल ओ बी सी एस सी के लिए एक सौ बासठ पॉइंट छह जीरो सेंटीमीटर है, माउंटेन एरिया के लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर है एस टी कैटेगरी के लिए। और फीमेल के लिए हाइट की अगर बात की जाए तो एक सौ बावन सेंटीमीटर है, general O B C S C category के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है माउंटेन एरिया और एस टी कैटेगरी के लिए। चेस्ट यहाँ पर ओनली मेल के लिए है अठहत्तर पॉइंट आठ से तिरासी पॉइंट आठ centimetre general O B C S C category के लिए, छिहत्तर पॉइंट पाँच से इक्यासी पॉइंट पाँच सेंटीमीटर माउंटेन एरिया और एस टी कैटेगरी के लिए। फुलाने के बाद में चेस्ट में पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना अनिवार्य है। ऑनलाइन तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो। उत्तराखंड जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से ऑनलाइन कर सकते हो। S S S C dot U K dot G O V dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में, एच पी यू के अंतर्गत भर्ती है। पोस्ट है इसमें category B, category C, category D की। कैटेगरी बी के अंतर्गत पोस्ट है librarian, assistant librarian, medical officer, assistant architect, public relation officer, system analyst, computer programmer की। और Category – C के अंतर्गत पोस्ट है Law officer, assistant librarian, clerk, junior office assistant, language teacher, data entry operator D E O, junior engineer, conductor, J B T, driver और ए एन एम की। और कैटेगरी D के अंतर्गत जो पोस्ट है वो है पियोन, चौकीदार, माली, बेलदार, मेस हेल्पर और स्वीपरमैन की। यहाँ पर दो सौ अट्ठाईस वैकेंसी निकली है। ऑनलाइन आवेदन इसके लिए स्टार्ट होगी कल से। जी हाँ दोस्तों, स्टार्टिंग डेट ऑनलाइन आवेदन करने की सात जनवरी दो हज़ार बाईस है। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की उनतीस जनवरी दो हज़ार बाईस है। बात यहाँ पर अगर इसकी सैलरी की की जाए तो Librarian के लिए सैंतीस हज़ार चार सौ से सड़सठ हज़ार है प्रति माह के लिए। Assistant librarian, medical officer, assistant architect के लिए पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार सौ है। Public relation officer, system analyst, computer programmer, law officer, junior engineer के लिए दस हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ है। Assistant librarian, clerk, junior office assistant, language teacher, D E O, conductor, J B T, driver, A N M के लिए पाँच हज़ार नौ सौ दस से बीस हज़ार दो सौ है। और जो यहाँ पर पियोन, चौकीदार, माली, बेलदार, मेस हेल्पर, सीवरमैन की पोस्ट है, यहाँ पर डेली वेज बेसिस के अकॉर्डिंग यहाँ पर सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो आठवीं, दसवीं, बारहवीं पास, डिग्री, डिप्लोमा से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट अट्ठारह से पैंतालीस वर्ष है। ऑल अदर्स के लिए फीस छः सौ, एक हज़ार, बारह सौ और दो हज़ार है अलग अलग कैटेगरी के लिए। ई एक्स सर्विसमैन जो एच पी के हैं उनके लिए कोई भी फीस नहीं है। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पे। ऑनलाइन तरीके से आप आवेदन कर सकते हो। Himachal Pradesh H P job location है। ऑल ओवर इंडिया से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। H P university dot A C dot in और recruitment dot H P U Shimla dot in इस पोर्टल से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो फाइव नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में। भारतीय रिजर्व बैंक आर बी आई के अंतर्गत भर्ती निकली है। स्पेशलिस्ट ऑफिसर एस ओ की पोस्ट है। वैकेंसी आप नोटिफिकेशन से कैटेगरी वाइज चेक कर सकते हो। बात अगर इंपॉर्टेंट डेट्स की की जाए तो इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया पंद्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होगी। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की चार फरवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी आप नोटिस से चेक कर सकते हो। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो ग्रेजुएट डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट मिनिमम अठारह वर्ष है। जनरल ओ बी सी के लिए सात सौ पचास, एस सी एस टी के लिए पच्चीस रुपये फीस है। सिलेक्शन होगा टेस्ट और इंटरव्यू के आधार पे। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। R B I dot G O V dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो यहाँ पर सिक्स नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। भारतीय स्टेट बैंक एस बी आई के अंतर्गत भर्ती निकली है। पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर मार्केटिंग और कम्युनिकेशन इंटरनल ऑम्बुड्समैन आई ओ की। यहाँ पर वैकेंसी आप पोस्ट वाइज नोटिस से चेक कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी की बात की जाए तो असिस्टेंट मैनेजर के लिए छत्तीस हज़ार से तिरसठ हज़ार आठ सौ चालीस है प्रति माह के लिए। आई ओ की पोस्ट के लिए उनतालीस लाख है प्रति वर्ष के लिए। यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो M B A, P G D M और ग्रेजुएट से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट मैक्सिमम तीस और पैंसठ वर्ष है। Application fee general E W S O B C के लिए सात सौ पचास है, S C S T P W D के लिए कोई भी फीस नहीं है, जो कि आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन बिना एग्जाम के होगा। शॉर्ट लिस्टिंग और इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। S B I dot C O dot in ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो सेवन नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पब्लिक सर्विस कमीशन में। लोक सेवा आयोग पी एस सी के अंतर्गत ये भर्ती है। पोस्ट है इसमें जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की। वैकेंसीज आप कैटेगरी वाइज नोटिस से ही चेक कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर इसमें बात की जाए तो ऑनलाइन आवेदन इस भर्ती के लिए तीन जनवरी दो हज़ार बाईस से चल रहे हैं। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी की बात की जाए तो चौदह हज़ार से साठ हज़ार पाँच सौ है। बैचलर डिग्री क्वालिफिकेशन से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट इक्कीस से चालीस वर्ष है। एप्लीकेशन फीस ऑल कैंडिडेट्स के लिए पैंतीस पॉइंट चालीस है, जो कि आप ऑनलाइन या C S C S P V centre से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन एग्जाम और कंप्यूटर टेस्ट के आधार पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। गुवाहाटी असम जॉब लोकेशन है। A P S C dot N I C dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो एट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है Directorate of Industries and Commerce में। जी हाँ दोस्तों, उद्योग और वाणिज्य निदेशालय डी I C के अंतर्गत ये भर्ती है। पोस्ट है यहाँ पर रिसोर्स पर्सन की। वैकेंसीज आप कैटेगरी वाइज नोटिस से ही चेक कर सकते हो। इंपॉर्टेंट डेट की बात की जाए तो लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की बारह जनवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी बीस हज़ार है प्रति माह के लिए। बीटेक, एम बी ए या एम सी ए से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट अठारह से तीस वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी, ना ही कोई एग्जाम देना होगा। शॉर्ट लिस्टेड से इसमें आपका चयन किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। केरला जॉब लोकेशन है। ऑल ओवर इंडिया से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। Industry dot Kerala dot G O V dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो नाइन्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है मॉडल स्कूल सोसाइटी में। शिक्षा विभाग के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। टी जी टी पी जी टी की पोस्ट है। जी हाँ दोस्तों, post graduate teacher P G T, train graduate teacher T G T की यहाँ पर वैकेंसीज निकली है दो सौ बयासी। बात अगर यहाँ पर महत्वपूर्ण डेट्स की की जाए तो ऑनलाइन आवेदन इसके लिए तीन जनवरी से चल रहे हैं। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की सात जनवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी की बात की जाए तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए इकतीस हज़ार चार सौ साठ है। ट्रेन ग्रेजुएट टीचर के लिए अट्ठाईस हज़ार नौ सौ चालीस है प्रति माह के लिए। ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और बीएड से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट अट्ठारह से चौवालीस वर्ष है। फीस जमा नहीं करनी होगी, ना ही एग्जाम देना होगा। मेरिट से चयन किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। आंध्र प्रदेश एपी जॉब लोकेशन है। ऑल इंडिया से आप ऑनलाइन कर सकते हो। C S C dot A P dot G O V dot in ये इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो।
उसके बाद दोस्तों जो टेंथ और लास्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकले नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन में। राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम एन टी पी सी के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। पोस्ट है यहाँ पर असिस्टेंट Law Officer की। वैकेंसीज आप कैटेगरी वाइज नोटिस से चेक कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की सात जनवरी दो हज़ार बाईस है। सैलरी तीस हज़ार से एक लाख बीस हज़ार है प्रति माह के लिए। Bachelor degree in law L L B से आप अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट मैक्सिमम तीस वर्ष है। Application fees general O B C W S के लिए तीन सौ है। S C S T P W D E ex serviceman के लिए कोई भी फीस नहीं है। बिना एग्जाम के भर्ती है, इंटरव्यू से चयन किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। न्यू दिल्ली जॉब लोकेशन है, ऑल ओवर इंडिया से ऑनलाइन कर सकते हो। Careers dot N T P C dot C O dot in ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की यानी कि छह जनवरी दो हज़ार बाईस की टॉप टेन भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको अब इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पी डी एफ सिंपली download कर सकते हो। लिंक यहीं पर प्रोवाइड किए गए हैं। आवेदन करने के लिए भी यहीं पर आपको लिंक दिए गए हैं। आप किसी भी भर्ती के लिए डायरेक्टली यहीं से आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपके मन में अब भी इन भर्तियों से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो। और अंत में दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।